अब हम देखेंगे कि nameless function क्या होते है, nameless function सहीं function की तरह ही होते है, बस यह एक अलग तरीका है function को लिखने का, तो हम कौन keyword का यूद करेंगे, और फिर एक function का नाम लिख लेंगे, और फिर उसके आगे function लिखे, उसमें argument पास कर देंगे, a and b हमारा argument है, तो उसको पास कर देंगे, बाद में हमारे curly verses के अंदर, हम return कर देंगे, अपनी सम को a plus b2, save कर लेंगे, अब हम इसको call कैसे करेंगे, अमनारे normal function के तरह ही हम इसको call करेंगे, 1 and 2, तो इसको एक variable में store कर लेते हैं, let equal to, और फिर अपने a को print कर लेते हैं, तो यहां पर 3 print हो क्या आख चुका है, तो ही होते हैं हमारे nameless functions, झाल diversity है तो ही हम आखे यहां खुका गुथान हम आखए, झाल में खशए, उह उवक हैं ऑल आखेंगे, पुदाय को कर दो आखेंगे, आप